जय हिंद साथियों, आपसे the victory ADDA पे स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अभी भी आईटीबीपी की वेबसाइट पे एक नोटिस आया है जो हम देखने वाले हैं, उसके बारे में बात करने वाले हैं कि नोटिस क्या है और कितना बेहद इंपॉर्टेंट है कि नहीं है आपके लिए, क्या ज़रूरी है कि नहीं, वो सारी बातें देखने वाले हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस चैनल पे आपको ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहती है। चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि ITBP की वेबसाइट है, इस पर जो नोटिस मैं आपको दिखाने वाला हूँ, उससे पहले मैं थोड़ा सा अपने कोर्स के बारे में बता दूँ। जैसा कि आपको पता है कि आईटीबीपी के PHYSICAL वगैरह कंप्लीट हो चुके हैं, तो आपका मेन फोकस अब क्या होना चाहिए, रिटर्न पे होना चाहिए, और रिटर्न के नंबर पे ही मेरिट बनने वाली है। PHYSICAL के कोई नंबर नहीं मिलते, ना ही मेडिकल के मिलते, उसके अलावा किसी चीज़ के भी नंबर नहीं, टाइपिंग के भी नंबर नहीं मिलते। अगर आप किसी चीज़ की भी तैयारी कर रहे हो मात्र फोर डबल नाइन में, फोर डबल नाइन में आपको HCM का बैच मिल जाएगा, ठीक है, एनिमल ट्रांसपोर्ट का मिल जाएगा, टेलीकॉम का मिल जाएगा, सिटी टेलीकॉम, कांस्टेबल टेलीकॉम का मिल जाएगा, एसआई स्टेनो का मिल जाएगा, ठीक है। आप किसी का भी कर सकते हो जहाँ पर आपको रीजनिंग, मैथ और इंग्लिश की क्लासेस मिल जाएंगी, जहाँ पर ये क्लासेस आपको लाइव मिलेंगी। मैथ इंग्लिश की क्लासेस अभी लाइव नहीं चल रही है, वो भी लाइव मिलेंगी आपको। और साथ ही साथ आपको इस बैच में आपको जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके एग्ज़ाम से रिलेट करेंगी, हमें दुनिया भर का नहीं पढ़ना है, ठीक है, हमें उतना पढ़ना है जितने से सिलेक्शन हो जाएगा। फालतू का ज्ञान लेके कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे उस ज्ञान का, हमें तो मेन मकसद हमारा नौकरी लेना है ना। तो हम इस बैच में बस वही पढ़ने वाले हैं जो एग्ज़ाम से रिलेट करेगा, एग्ज़ाम में जो संभावनाएं बनेंगी वो सारे क्वेश्चंस हम यहाँ पढ़ने वाले हैं। साथ ही साथ बेसिक से, बेसिक से लेकर थोड़ा जो अगर एग्जाम मॉडरेट भी हो जाता, टफ भी हो जाता, तब भी हम इसको पढ़ इस बैच में रहेंगे तो हम कर लेंगे। तो इस बैच से जल्दी जल्दी ज्वाइन हो जाइए। एक अप्रैल से बैच स्टार्ट हो चुका है, ऐसा नहीं है बहुत तेज़ अभी हमने कोर्स चलाया नहीं क्योंकि अभी बैच स्टार्ट ही किया है, तो अभी हम थोड़ा सा नॉर्मल स्पीड से चल रहे हैं। रीजनिंग की क्लासेस, मैथ की क्लासेस, इंग्लिश क्लासेस रेगुलर मिल रही हैं, कंप्यूटर की क्लासेस, जीके जीएस की क्लासेस, हिंदी की क्लासेस, सबकी क्लासेस में मिल रही हैं। तो बाकी आप जल्दी से देख लेना, कोर्स फोर डबल नाइन में मिल जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं टॉपिक पे बात करते हैं। आपको पता है कि जब आप ITBP का PHYSICAL देने जाते हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट क्या होते हैं, आपका आईडी आईडी होती है जिसमें आपका Aadhaar card, PAN card, voter ID card या फिर आपका ड्राइविंग लाइसेंस कुछ भी हो सकता है। उसके साथ ही जो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म और एडमिट कार्ड। तो बहुत सारे बच्चों द्वारा ऑनलाइन जो एडमिट कार्ड था और एप्लीकेशन फॉर्म था वो बच्चों द्वारा लेके नहीं जाया जा रहा था सेंटर पे, जिसकी वजह से बच्चों को प्रॉब्लम हो रही थी। देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म क्यों ज़रूरी है, एडमिट कार्ड क्यों ज़रूरी है, मैं आपके लिए बता देता हूँ। इसमें यही नोटिस आया है, यहाँ पर आप नोटिस देख सकते हो, यहाँ पर नोटिस है आपका, ठीक है। यहाँ पर लिखा है all candidate appearing in PET PST जो भी चल रहा है फ्रॉम आठ अप्रैल 2023 onward are required to report at their respective venue, जहां पर भी उन्हें बोला गया है, जिस सेंटर बोला गया है, On given date along with legible copy of their online application form and online admit card. ये दो चीज़ें लेके ज़रूर जाना है, इसके बिना नहीं जाना है। ये इसमें साफ साफ बोल दिया गया आठ तारीख के बाद। इससे पहले वो थोड़ा सा कॉपरेट कर ले रहे थे, चीज़ों को थोड़ा सा मैनेज कर लेते जिनके पास नहीं था, ठीक है कोई बात नहीं, सर्वर नहीं था चल जा रहा था। मगर अब क्या है, सर्वर भी अच्छा चल रहा है, उन्होंने लिंक भी प्रोवाइड कर दिया, तो अब आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म ले जाना और आपको एडमिट कार्ड ले जाना जरूर। एडमिट कार्ड तो के बिना जा ही नहीं सकते हो, मगर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में कहीं ना कहीं छूट दी जा रही थी कि आपके पास नहीं है फिर भी एंट्री करी जा रही थी, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म लेकर जरूर जाना है। क्यों क्यों लेके जाना है, ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? देखिए मैंने पहले ही बता रखा है, आप भी बता दे रहा हूँ कि एक डोजियर बनता है, एक फाइल का पूरा पूरा एक गत्था बनता है जिसमें आपकी सारी जन्म कुंडली होती है। जब से देखिए पहला स्टेज क्या था, आईटीबीपी को आपके बारे में पहले पता कैसे चला, जब आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरा। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरा तो उसमें आपने सारी डिटेल लिखी, अपना नाम, पिता का नाम, एड्रेस वगैरह, डेट ऑफ बर्थ, सब कुछ उसमें लिखा। तो एक ऑनलाइन एप्लीकेशन आपकी पहली पहचान पत्र है जिसको आईटीबीपी आपसे आपको जाना उसके जरिए, तो उसको ले जाना बहुत जरूरी है क्योंकि वो एक डोजियर बनता है, एक फाइल गत्था बनता है, फाइल बनती है आपकी जिसमें आपके सारे डॉक्यूमेंट होते हैं। तो जहां ऑनलाइन एप्लीकेशन से स्टार्ट हो गया, एडमिट कार्ड हो गया, फिर आपका रिटर्न का एडमिट कार्ड, टाइपिंग हुई टाइपिंग का, या ट्रेड टेस्ट हो ट्रेड टेस्ट का, मेडिकल का, डीवी का, सबका एडमिट कार्ड उसमें लगता जाएगा। जो भी आप डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करते जाओगे वो उस फाइल में लगता है, वो फाइल जाके फिर हेडक्वार्टर में रखा जाती है, जो भी हेडक्वार्टर्स होते हैं वहाँ रखी जाती है। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म लेके जरूर जाइए, उसके बिना मत जाइएगा, नहीं तो देखिए आपने नोटिस भी देख सकते हैं कि आठ तारीख से नोट, आठ तारीख से बोल भी दिया उन्होंने, आठ तारीख ऑनवर्ड से कि ऑनलाइन एप्लीकेशन ले जाना बहुत ज़रूरी है। बात देखिए अब यहाँ पर बात ये भी आती है कि सर जिनका छूट गया वो जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, मैं तो कहूँगा बिल्कुल जा सकते हैं। आप जाओ वहाँ पर, आप वहाँ पर रिक्वेस्ट करोगे तो आपको एंट्री दी जा रही है। और बहुत सारे बच्चों को ऐसे मिला है मौका जिनका छूट गया था मगर फिर भी उनको मौका मिला है और उन्होंने फिर भी पीएचडी दिया है और पास भी हो गए हैं और सिलेक्शन में दौड़ में लग गए हैं। तो आप भी सिलेक्शन की दौड़ में लगिए। और अगर आप हमारे इस बैच से जुड़ना चाहते हैं मात्र फोर डबल नाइन में, देखिए सीरियस कैंडिडेट को ही मैं चाहता हूँ, मैं नहीं चाहता कि जो आलतू फालतू लोग नहीं चाहता मैं, जो सीरियस हैं, जो सिलेक्शन की तरफ बढ़ना चाहते हैं, जो सिलेक्शन लेना चाहते हैं, उनके लिए बैच है, क्योंकि कम समय में हम उतना ही पढ़ा पाएंगे जितना आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है। ऐसे तो बैच आपको पता है कि छः महीने का चलता है, साल भर का बैच होता है, मगर दो महीने तीन महीने में वो चीज़ें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कवर कर पाना जो आपको ये विश्वास दिला दे कि आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, जो आपको जीरो से हीरो बना दे, जो आपको एक बना दे, फौजी बना दे, उस बैच को हम दो महीने के लिए लेके आए हैं। दो से तीन महीने में हम अपना कोर्स कंप्लीट करने के लिए आए हैं। तो उसमें समझ सकते हैं कि हम कितना आपको इंपॉर्टेंट पढ़ाएंगे और कितनी चीज़ें हम क्या-क्या करेंगे, वो आप इस बैच में जुड़ के ही पता कर, पता चलेगा आपको। तो जल्दी से जल्दी जुड़िए मात्र फोर डबल नाइन में। अगर आप H C M, A T, telecom, tradesman किसी की भी तैयारी करें, बस हेड, बस हेड कांस्टेबल टेलीकॉम को छोड़कर आप किसी भी बैच की तैयारी करें जिसमें reasoning, math, English, computer, Hindi वगैरह जब आती है तो आप उसमें जुड़ सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं अभी के लिए, अलविदा लेते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.